अब यहाँ थोड़ा करीब मैं आ गया हूँ और यहाँ से देखिए जो सीढ़ियाँ हैं उसके ऊपर रेलिंग जो बनी है कितना बेहतरीन तरीके से फूलों से सजाया गया है। जैसा कि मैंने बताया कि मैं साइड से दिखाऊंगा। और अब देखिए यहाँ से ये जो बॉक्स रखे गए हैं कितना बढ़िया तरीके से इसको सबको बनाया गया है। और प्राण प्रतिष्ठा के बाद सबके लिए मंदिर खोल दिया जाएगा। सबसे पहले हम आपको बाहर का वीडियो दिखाएंगे जो कि रामपथ से rammandir के लिए रास्ता जाता है, वो कितनी भव्य तरीके से सजाया गया है। चलिए हम वो पहले दिखाते हैं, उसके बाद rammandir चलते हैं। तो अभी दिन का ये वीडियो है और यहाँ पर देखिए कितने भव्य तरीके से फूलों के द्वारा यहाँ पर एक गेट है वो सजाया गया है जो rammandir के अंदर लेकर जाता है। यहाँ से जो rammandir में सामान वगैरह जाते हैं जैसे पत्थर वगैरह, वो यही इस गेट से जाते हैं। जो देखिए कितना गजब तरीके से यहाँ बेहतरीन तरीके से सजाया गया है। यहाँ से हो सकता है प्रधानमंत्री का गाड़ी यहाँ से जाए या फिर एक और गेट है वहाँ से भी जा सकता है, या जितने भी अतिथि आएंगे वो भी इस गेट से अंदर जा सकते हैं मंदिर में। और यहाँ पर देखिए ओम लिखा हुआ है, जय श्री राम लिखा हुआ है और यहाँ पर कुछ दोहे लिखे गए हैं। कितना बढ़िया तरीके से फूल से सब कुछ सजाया गया है। आपको यहाँ जो व्हाइट कलर की लाइट दिख रही है ये रात में जलेगी और कैसा लगेगा चलिए दिखाते हैं। तो ये है रात का व्यू, देखिए कितना बेहतरीन तरीके से व्हाइट कलर से गणेश जी को बनाया गया है व्हाइट फूलों से। और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पर भी व्हाइट फूलों से गणेश जी को रखा गया है। अभी रात में देखिए कितना गजब तरीके से जब लाइट यहाँ पर जल रहा है तो यहाँ पर कितना बढ़िया लग रहा है। यहाँ पर प्रभु राम जी के बाल्य रूप को यहाँ पर चित्रण किया गया है, रखा गया है, ऊपर यहाँ पर चिपकाया गया है। और देखिए ओम लिखा हुआ है यहाँ पर। और जो फूल है कितने सारे फूल यहाँ पर करीब, अ, ऐसा न्यूज़ में आया था करीब 5 लाख फूल यूज किए गए हैं। और देखिए कितना बेहतरीन तरीके से सब कुछ सजाया गया है। एक गेट और है, इस गेट के थोड़ा सा आगे चलिए उसको भी मैं दिखाता हूँ। श्री राम चिकित्सालय से थोड़ा सा पहले ये भव्य गेट यहाँ पर बना हुआ है। देखिए इसमें गजानन को बनाया गया है फूलों से। और देखिए कितने मतलब ढेर सारे गजानन को फूलों से बनाया गया है और कितना बेहतरीन तरीके से यहाँ पर फूलों से सजाया गया है। कितना प्यारा लग रहा है देखिए, कितना बढ़िया तरीके से प्रभु जी के आने से पहले अयोध्या को सजाया जा रहा है। और यहाँ से बगल में गेट है जहाँ से मंदिर के लिए एंट्री हो सकती है। जो फोर व्हीलर है वो भी जा सकता है, टू व्हीलर वो भी जा सकता है, मतलब कि सभी टाइप की गाड़ियाँ जा सकती है, बस लोडिंग गाड़ियाँ फिर यहाँ से नहीं जा सकती है। तो देखिए यहाँ पर वो गेट बना हुआ है और लाइटें वगैरह जो लगी है वो कितना बेहतरीन लग रहा है। गजानन को पीले कलर के फूल से कुछ इस तरह से सजाया गया है और ऊपर यहाँ पर ओम लिखा हुआ है। जब यहाँ इतना बेहतरीन तरीके से सजाया गया है तो मंदिर के अंदर का क्या नज़ारा होगा। आप लोगों को थोड़ा सा झलक दिखाया। अगर मंदिर के बाहर रोड पर इतना बढ़िया से सजावट हो सकता है तो मंदिर के अंदर में क्या होगा, आप लोग यही सोच रहे होंगे। तो चलिए अब ज़्यादा सोचिए मत, चलिए सीधा मंदिर में चलते हैं। जैसा कि मैंने इंट्रो में बोला था कि मंदिर का वीडियो दिन में शूट हुआ है, तो चलिए अब दिन में क्या-क्या यहाँ पर व्यवस्थाएं हो रही हैं, कैसी सजावट यहाँ पर है, चलिए सब कुछ देखते हैं। सबसे पहले ये मंदिर के सामने का भाग, यहाँ पर देखिए अभी सामने की तरफ यहाँ पर फर्श की घिसाई चल रही है, लेकिन मंदिर के ऊपर कितना भव्य तरीके से फूलों को सजाने का जो काम है, मंदिर को सजाने का जो काम है वो चल रहा है। और रात में जब लाइट जलती है तो कितना बेहतरीन लगता है। आप लोगों को वो भी दिखाऊंगा जब रात में लाइट जलती है तो कैसा लगता है। लेकिन अभी देखिए, अभी मैं इसके चारों तरफ दिखाने वाला हूँ। ये तो सामने का व्यू है, सामने के व्यू से कुछ ऐसा दिख रहा है। यहाँ पर बड़े-बड़े फूल, बड़े-बड़े, अ, गमले, यहाँ पर बहुत से फूल यहाँ पर इस तरह से लगाए जा रहे हैं। तो 22 जनवरी को प्रभु जी आ रहे हैं, इसके लिए यहाँ पर एक दिवाली जैसी व्यवस्था की जा रही है। जैसे दिवाली मनाई जाती है वैसे यहाँ पर व्यवस्था की जा रही है। मतलब कि अब की बार 22 तारीख को भी दिवाली मनाएंगे और आने वाली दिवाली को भी दिवाली मनाएंगे, यानी कि दो बार हम लोग अब दिवाली मनाने वाले हैं इस साल और आगे भी इसी तरह से मनाते रहेंगे। तो मैं अभी जहाँ पर खड़ा हूँ, मैं परकोटे के जस्ट करीब में खड़ा हूँ और यहाँ से सामने सिंह द्वार जो दिखाई पड़ रहा है उसको बढ़िया से सजाया जा रहा है। अभी और भी फूल वगैरह से अभी सजाया जाएगा, अभी काम खत्म नहीं हुआ है। अभी तो एक छोटा सा व्यू था जो मैंने आपको दिखा दिया, लेकिन अभी काम हो रहा है। अब यहाँ थोड़ा करीब मैं आ गया हूँ और यहाँ से देखिए जो सीढ़ियाँ हैं उसके ऊपर रेलिंग जो बनी है कितना बेहतरीन तरीके से फूलों से सजाया गया है और लाइटें भी इस पर लगाई गई हैं। वो आपको अभी नहीं दिख रहा होगा, वो रात में दिखेगा। और देखिए सामने गजानन और सामने सिंह और उसके पीछे गरुड़ देव और हनुमान जी को कुछ इसी तरह से यहाँ पर बिठाया गया है जो मंदिर की रक्षा करेंगे। अब थोड़ा सा साइड में मैं खड़ा हूँ और यहाँ से देखिए ये आपको छोटे-छोटे बॉक्स यहाँ पर दिखाई पड़ रहे होंगे कुछ इस तरह से, और इन्हीं बॉक्स में फूलों को भरकर लाया गया था। चलिए वो भी दिखाता हूँ किस तरह से जो फूल हैं वो बॉक्स में भरकर आए थे और मंदिर में बढ़िया से उनको सजाया जा रहा है। ये मंदिर का मुख्य द्वार है जिसको मैंने कई वीडियो में बता रखा है और यहीं से मंदिर में एंट्री होगी, इसको सिंह द्वार बोलते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि मैं साइड से दिखाऊंगा। और अब देखिए यहाँ से ये जो बॉक्स रखे गए हैं भूरे कलर के, ब्राउन कलर के, इसी में सभी फूलों को भरकर लाया गया था। जो अभी यहाँ पर पेड़ वगैरह देख रहे हैं इसी में भरकर लाया गया था और सभी जगहों पर इसको बढ़िया से सजाया जा रहा है। आप देखिए यहाँ से मतलब बगल से कितना बढ़िया तरीके से प्रभु जी के मंदिर को सजाया जा रहा है फूलों से, पीले फूलों से, रेड फूलों से और व्हाइट फूलों से, मतलब हर कलर के फूल यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। अभी काम हो रहा है, जल्द ही कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ देखो जय श्री राम, स्वास्तिक का चिन्ह, जय श्री राम ऐसे फूलों से लिखा गया है और ओम भी फूलों से लिखा गया है। ऐसे ही रेड कलर में ओम लिखा हुआ है एंट्री गेट पर, जहां अभी मैंने स्टार्टिंग में वीडियो दिखाया था वहां पर, लेकिन यहाँ पर व्हाइट कलर से। और जितने भी स्तंभ है कितने भव्य तरीके से सजाए जा रहे हैं वो तो आप देख ही रहे हैं। एयरपोर्ट से लेकर rammandir तक और शहादतगंज से लेकर rammandir तक कुछ इसी तरह का सजावट का काम हो रहा है। अगले ब्लॉग में वो भी कवर करूंगा, एयरपोर्ट से लेकर rammandir तक और फिर शहादतगंज से rammandir तक क्या क्या व्यवस्थाएं हो रही हैं सब कुछ मैं दिखाऊंगा। लेकिन रात का व्यू देखना चाहते हैं तो चलिए थोड़ा सा दिखा देता हूँ। अब यहाँ देखिए मंदिर के अंदर में कितना बढ़िया तरीके से जो फूल वगैरह हैं लगाए गए हैं और यहाँ पर फर्श देखिए, फर्श कितना बढ़िया तरीके से तैयार हो चुका है और स्तंभ में बढ़िया से फूल वगैरह लगाए गए हैं। लाइटें वगैरह की जो व्यवस्था है लाइटों की वो बढ़िया से कर दी गई है। गजब का लग रहा है, बेहतरीन मंदिर। जहाँ जहाँ नज़र जा रहा है वहाँ से नज़र हटाने का तो मन ही नहीं कर रहा है, इतना बढ़िया बना हुआ है। और यहाँ पर जो लाइटिंग व्यवस्था है वो भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से लग रहा है। अब ये मैं थोड़ा सा अंदर का फ़ोटो दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं अंदर नहीं जा पाया था, वहाँ पर काम चल रहा था कुछ, तो इसलिए अंदर जाना मना था। तो इसलिए यहाँ पर देखिए कितना बेहतरीन तरीके से ये सब फोटो हमको मिला है, जिसको मैं आपको यहाँ पर वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ। ये सब देखकर एकदम मन तो आनंदित हो गया, कितना बढ़िया तरीके से इसको सबको बनाया गया है। और प्राण प्रतिष्ठा के बाद सबके लिए मंदिर खोल दिया जाएगा। मैं इस चैनल पर अयोध्या नगरी से जितने भी अपडेट आते रहते हैं वो देता रहता हूँ ब्लॉगिंग के माध्यम से। अगर आप और सारे ब्लॉग्स देखना चाहते हैं तो इस चैनल पर अपलोडेड है, जाकर देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए राम राम। और हाँ, कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिख कर ही जाना।